Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। एक्सरसाइज 6.6 का क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। स्टेटमेंट रीड करेंगे बेटा एक बार। In the given figure A B C is a triangle in which angle A B C जो है वो लेस देन क्या है, 90 डिग्री। तो ये जो एंगल है वो क्या है बेटा, लेस देन 90 डिग्री है, ठीक है। And A D perpendicular on B C, A D जो है वो बी सी पे परपेंडिकुलर है, तो ये क्या एंगल फॉर्म करेगा, 90 डिग्री फॉर्म करेगा। तो prove that A C square is equal to A B square plus B C square minus two B C dot B D. ये चीज़ हमने क्या करनी है यहाँ पे, प्रूव करनी है। तो सबसे पहले जो चीज़ गिवन है बेटा क्वेश्चन में वो राइट डाउन कर लेते हैं हम। यहाँ पे गिवन क्या है, in triangle A B C, in triangle A B C angle A B C जो है वो क्या है, लेस देन 90 डिग्री, और ए डी जो है वो परपेंडिकुलर भी किस पे है बेटा, बी सी पे, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, जो एंगल ए डी सी है वो क्या है हमारा, 90 डिग्री है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है हमें, टू प्रूव, जो चीज़ प्रूव करनी है वो राइट डाउन कर लेते हैं। A C square is equal to A B square plus B C square minus two B C dot B D. ये चीज़ हमने यहाँ पे क्या करनी है बेटा, प्रूव करनी है। तो चलिए प्रूफ पे चलते हैं इसके। जैसे पिछला क्वेश्चन किया था हमने, क्वेश्चन नंबर थर्ड सेम कुछ है वैसा ही है। सबसे पहले बात करेंगे इन ट्रायंगल ए डी बी की। एंगल डी जो है वो क्या है, 90 डिग्री। ए डी बी ये जो एंगल है दोनों तरफ क्या है, 90 डिग्री। तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं हम, बाय पाइथागोरस थ्योरम क्या हो जाएगा, 90 डिग्री के सामने ए बी क्या हो जाएगा बेटा, हाइपोटेन्यूज। तो A B square is equal to किसके हो जाएगा बेटा, A D square plus B D का square. A B square is equal to A D square plus B D का स्क्वायर। इसको मान लिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब बात करते हैं इन ट्रायंगल ए डी सी की। ए डी सी यहाँ पे 90 डिग्री है, एंगल डी जो है वो क्या है, 90 डिग्री। तो एंगल डी के सामने कौन सी साइड है, ए सी। तो क्या हो जाएगा बेटा, A C square is equal to किसके हो जाएगा, A D square plus C D square. Equation number 2। I hope यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा आपको। अब बेटा अपने प्रूफ की तरफ चलते हैं। यहाँ पे क्या चाहिए हमें, नेगेटिव चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो भी हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड है इसमें ए डी की, ए डी का कोई यूज नहीं है यहाँ पे, तो ए डी स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेता हूँ from first. From Equation first, A D square is equal to क्या हो जाएगा बेटा, बी डी को उधर लेके जाएंगे तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, A B square minus B D का स्क्वायर। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर है। तो यहाँ पे इसमें क्या कर लेते हैं, पुट कर लेते हैं। तो A C square is equal to, इसमें क्यों पुट करना पड़ा, क्योंकि हमें left hand side A C square चाहिए, हमारे पास ए सी स्क्वायर है। Is equal to A D square की जगह क्या पुट करेंगे, A B square minus B D का स्क्वायर प्लस, अब सी डी जो है प्रूफ में हमें सी डी भी नहीं चाहिए, तो सी डी जो है वो किसके इक्वल है बेटा, B C minus B D के। बी सी और बी डी का यूज है तो इस फॉर्म में हमने सी डी को बना लिया। सी डी क्या है, B C minus B D, पूरी बी सी में से बी डी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो किसके इक्वल बच जाएगा हमारा, सी डी के इक्वल। तो C D is equal to B C minus B D, इसको भी क्या करेंगे, पुट इन सेकंड, इसको भी पुट इन सेकंड, ठीक है। सी डी की जगह पुट कर दिया बेटा बी सी माइनस बी डी का स्क्वायर, इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी ओपन कर लेंगे, आपको पता हो गया identity, A square plus B square minus two A B. तो यहाँ पे क्या आ गया बेटा, A C square is equal to A B square minus B D square plus, इसको ओपन करेंगे तो क्या आ जाएगा, B C square plus B D square minus two B C dot B D. तो बी डी स्क्वायर से बी डी स्क्वायर कैंसिल, तो क्या आ गया, A C square is equal to A B square plus B C square minus two B C dot B D. यही रिजल्ट हमने क्या करना था, प्रूव करना था। तो इसको क्या लिख देंगे, हैंस प्रूव्ड। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा बेटा। इनका यूज करना है हमने, क्योंकि जो रिजल्ट हमने चाहिए उसी फॉर्म में हमने अपनी वैल्यूज को चेंज करना है। तो वही हमने चेंज किया और उनको पुट आउट कर दिया इक्वेशन नंबर सेकंड के अंदर। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना, अदरवाइज मुझे आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स का इंतजार रहता है। और आप लाइक कीजिए इस चैनल को, video को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support. Thank you.